मिटाने खबरों का गैप रोज रात आट बजे आएगा लललन टॉप शो लाइव आप डाउनलोड करें लललन टॉप एप नवस्कार मेरा नाम है निखिल और आप ललन टॉप का अंतर राश्री प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारेकरम दुनियादारी देख रहे हैं ये दुनिया दारी का खास कारेक्रा मास्टर क्लास है मास्टर क्लास में हम अंतर राशी राचनीती के किसे विशे zyahti पर विस्तार से बात करते हैं इस हफते हमारा विशह है पाकिस्तान में आमी चीफ का चुना आव अंग्रेजी में कहें तो अपॉइन्मेंट या सिलेक्शन दरसल पाकिस्तान के आमी चीफ कमर जावेद बाजवा का दूसरा कारेकाल नवंबर 2022 में पूरा होने वाला है जनल बाजवा ने साफ कर दिया है कि वो तीसरा कारेकाल नहीं चाहते हैं इस वज़े से उनके सकसेसर पर बहश शुरू हो गए है पाकिस्तान में रिपोर्ट्स है कि सितंबर तक नए आमी चीफ के नाम की घोशना हो जाएगी आज हम बात आमी चीफ के दावेदारों पाकिस्तान की राजनीती में सेना के दखल और सैन शासन के इतिहाज जैसे मुद्धों पर करने बाले हैं बात जाने के पाकिस्तान में सेना कितनी ताकतवर है जितनी नजर आती है उतनी या फिर और ज्यादा चुरू हो रही है और इस अफते हमारे मास्टर साहब है सुशान सिंग सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च में सीनियर फेलो हैं वो यह लिए लेक्शर रहे हैं पढ़ाते रहते हैं नाशनल सेक्यूरिटी पर प्रतिष्ठ अकबारों में लगातार लिखते रहते हैं इससे पह पहला सवाल जो हम यही रखना चाहते हैं आपके सामने की एक हिस्टॉरिकल कॉंटेक्स्ट है पाकिस्तान में जिस तरह से हम सेना में काम होते हुए देखते हैं चाहे उनके ऑफिसर्स का अपॉइन्मेंट हो चाहे जिस तरह से वो फील किये जाते हैं जिस तरह से वो उनकी domestic polity में दखल देते हैं हम जाना चाहते हैं कि एक ही ठान से ये दोनों कपड़े कटे और फिर दोनों देश अलग हुए दोनों देशों के बीच में संसाधनों का बटवारा हुआ सेना का बटवारा हुआ उस पूरे framework का बटवारा हुआ जिससे सरकार बनती है दोनों आजात मु करती है पाकिस्तान में हम देखते हैं कि सेना पहले एक पार बनती है और अब लगब लगब सिवर एड्मिस्टेशन के ऊपर उसकी जगह मानी जाती है इसके क्या historical reasons है से बहुत-बहुत धन्यवाद आपका मुझे बुलाने के लिए शो पर पहली बात तो तो यह है कि जब यह है और पाकिस्तान के बढ़रा होता है फॉझ का बटोरा दो बटाए एकके रिश्यो में होता है कि दो क्रीषीट के पता हूँ दो जो दो स्थिति में वो बढ़वारा होता है भारतिय सेना का 30 फीजदी हिस्सा पाकिस्तान के पास जाता है भारतिय नौ सेना का 40 फीजदी हिस्सा और भारतिय विवायो सेना का तकरीबन 20 फीजदी हिस्सा पाकिस्तान के पास जाता है समझने वाली बात है कि जो हिस्सा पाकिस्तान मे के गदर से जोड़ा हुआ था 1857 का गदर बेंगॉल आर्मी के अंदर होता है और उसके बाद से बेंगॉलियों को और इस्टन भारत के लोगों को पूरी भारत के लोगों को फॉज में नहीं लेती है इस्ट इंडिया का अपटी जब मार्शल रेस्टेरी का एक तरह से बिल्क पाकिस्तान का अच का उस इलाकी में जरूर फॉज का बहुत दखल था पर अधर्वाइस नौर्ट फेस्टेन फ्रेंटेर प्रविंस के अंदर आपको याद हो तो भारती सेना वहां पर हमले करती थी भारती सेना ट्राइबल से लड़ती थी जहां तक आपको शायद पता हो का बना सारे जो मिलिटरी जो बड़े लाके थे बड़े कंटूंमेंट से वो सारे यहां पर थे वह सिर्फ एक बड़ा ऑच्टाफ कॉटावेज Nova पाकिसानी स्टाफ कॉलेज को उनका ये कहना है, उनका जो किताब में जो समझाना है, वो ये है, कि एक तरह से जो bad inheritance थी पाकिस्तान की, कि पाकिस्तान के पास एक तहाई फॉज आती है, 30 फॉज आती है, पर सिर्फ 17 फीजदी revenue उनके पास होता है, ना उनके पास establishment में उस तरह की चीज़े मिलती है, तो जो जो पाकिस्तान की complaint है, कि उनको एक तरह की bad inheritance मिलती है, वो सच है, आपको जानकर हरानी होगी, कि पहले दो से तीन सालों के अंदर, पाकिस्तान का 70 फीजदी बजट, सिर्फ सिना के उपर खरच होता है, कोई भी नहा मुल्क ये करने की कोशिश नहीं कर देता, यहां तक कि क Muslim League थी, वो पार्टी बहुती फ्यूडल और बहुती टॉप लेवल पार्टी थी, कॉंग्रेस पार्टी जो जिसने कि आजादी की लड़ाई लड़ी, वो बहुत डीप रूटिट थी और उसका एक political institutionalization था, जैसे कि मोतिलाल नहरू रिपोर्ट, वो साफ कहती है कि इतने अलदेव सिंग को डिफेंस मेंबर, क्योंकि बाद में डिफेंस मिनिस्टर की गुलंड होता था, वो बना देते हैं, कहते हैं, नहीं civilian superiority होगी, इस तरह की cross-cutting efficiencies थी, कॉंग्रेस पार्टी के अंदर, भारत ने फिर linguistic states बना दिये, भारत ने reservation कर दिये, तो जिस तरह की diversity थी जिस तरह की challenges थे, उनको cover कर लिया, पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं हुआ, पाकिस्तान में बंगलादेश का कोई representation नहीं था, आपको जानकर हरानी होगी, कि 1960 तक आते आते, पाकिस्तान की 70% फॉज सिर्फ साथ जिलों से आती थी, जिसमें के बंगलादेश के बिल्कुल भ बता ही है, तो इस तरह cleavages को cover नहीं किया, और तीसरी बात भारत ने शुरुआत के दशक में, पहले 10-15 सालों में, कूप प्रूफिंग मेजर्स लिये, कि जिससे के सेना कोई भी ऐसी इस्तिती नह कर सके, जिससे के कुछ का बढ़ो, जैसे के सेना को तीनों में बाटना, प 1951 से लेके 1958 तक, 1953 से लेके 1958 तक, साथ प्रदान मंत्री पाकिस्तान देखता है, उन पांच सालों के अंदर, आठ सरकारें देखता है, और वो बिल्कुल एक पीरिड है जिसमें के पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा टर्मॉयल है, और एक ही इंस्टिटूशन है, जो कि चमक होते हैं, तो तीन महीने के लिए सिर्फ मार्च से मई 53 तक लगती है, उस दोरान जब फॉज मार्शल लाउ में लाहूर जाती है, तो खास बात लोगों को क्या अच्छी लगती है, कि वो सड़क साफ करा देती है, वो लोगों को सड़क पर पेशाब नहीं करने देती है, व इनों ने तीन महीने ये चलाया, लाहूर, लाहूर को चमका दिया, हमारे तो बिलकुल राजनेता बिलकुल खराब है, तो उस तरह की एक इमेज, उस तरह की एक इंस्टिव इसलाइजेशन और वीक पॉलिटिक्स की वज़ा से पाकिस्तान ने जो जो रास्ता अक्तियार कि लेकिन इस चीज़ को तो समझ नहीं चाते हैं जैसे जो बड़े इंसिदेंस आप बताते हैं कि जिन्ना की डेथ होती है और जिन्ना की जो पढ़ाई थी जिन्ना की जो संसिविलिटी इस थी उनका खात्मा हो जाता है उस टाइम के साथ ही और अगर और मगर में जाएं तो अगर जिन्ना रहते हैं जिन्ना जिस तरह का मुल्क इमाजिन कर रहे थे जिस तरह का मोटो उन्होंने अपने देश की फॉज के लिए रखा था और उनके बाद में फॉज जो रास्ता लेती है जी एच्क्यू 786 अपना मतलब इस तरह के आकणे और इस तरह के सिंबल की चर जाना होगा यह सब क्लारिटी होनी चाहिए कि हम सिविलियन डिसाइड करेंगे कि क्या होगा आप लोग डिसाइड नहीं करेंगे पर जैसा कि दस साल के अंदर ही होता है 1958 तक आते आते फॉज वहां पर रूल करने लगती है यह बात सही है कि पाकिस्तान में जी एच्क्यू हरे रंका उनका लोगों बगरा बनता है अगर आप उस तरफ देखें तो भारत का लाल रंका और तलवारों वाला लोगों है जिसका कोई रिलिजियस कॉनोटेशन कोई भी धार में कॉनोटेशन नहीं है यह आपने एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट उठाया कि जो पाकिस्ता कर लेते हैं 1977 में भुटो को लटका देते हैं तो वह इसका और और इसका मीनिंग बिल्कुल बदल देते हैं यहां पर फेथ का मतलब यकीन से यहां पर जिन्ना का मतलब था कि आप पदब आपका फेथ है दो मो लाइक डिटर्मिनेशन वाग्या क्या करना चाहते हैं जिया Obediency or Piety, Religion के लिए And Struggle in the Path of the Allah और in the Path of Islam So clearly वो एक पूरा जो Meaning जिन्ना दे रहे थे उससे वो बिलकुल ये different meaning एक बिलकुल different connotation हो जाता है पर मैं एक बात यहां पर ये भी कहना चाहता हूँ कि जो जिन्ना की जो पाकिस्तान बनाते वक्त जो जो आइडियास थे वो बहुत ही amorphous थे वो well defined नहीं है उनकी speeches हर तरह की बातें करती हैं और हर तरह की बातें नहीं करती हैं बट ये बात सही है कि मुलाना मदूदी जिन्होंने पाकिस्तान का विरोध किया पाकिस्तान बनते वक्त जिया के आते आते उनके जो विचार थे वो पूरी तरह से पाकिस्तानी फौज पर और पाकिस्तानी समाज पर हावी हो गए थे एक चीज़ और हम जाना चाहते हैं और हमारे viewers भी कि अभी पाकिस्तान में यह है कि प्राइम निस्टर शरीफ एक आमी चीफ अपॉइंट करना चाह रहे हैं लेकिन जब हम पाकिस्तान के हिस्टर देखते हैं और इसकंदर मिर्जा से शुरू करके और उसमें आप एक लंबी लिस्ट है मुशरफ तक कि जब-जब जब-जब politicians ने किसी को अपॉइंट करने की कोशिश की है या जिस उमीद के साथ में अपॉइंट किया है उसका ठीक उल्टा हो जाता है और सुनकर ऐसा लगता है कि politicians सीख नहीं रहे हैं उनके जो predecessors हुएं उनकी गलतियों से क्या ये lazy analysis है या फिर वाकई पाकिस्तान में इसी तरह से काम हो रहा है दोनों ही बाते हैं सच हैं तेतीस साल, 75 में से तेतीस साल तो फॉज डिरेक्टली कबजे में रही है चाहे वो आयूब हो चाहे वो जिया हो या आया हो या मुशर्ण हो पर समझने वाली बात ही है कि ये जो individuals हैं ये एक institution को represent करते हैं और वो जो institution है उसका एक सोचने का तरीका है उसका एक value system है और उसका एक culture है जब वो कोई लड़का 17-18 साल की उमर में अफसर बनता है और 30-35 साल नौक ली करके जब वो उपर पहुँचता है तो वो एक institutional consensus को reflect करता है अपने आपको सिर्फ individual को reflect नहीं करता है जब कयानी साहब बात जनरल कयानी बात करते है या जनरल जिया बात करते थे तो वो अपने core commanders at least core commanders जो उनके 9 या 10 core commander है उनके views को reflect करते थे अगर मैं आपको इसका closest parallel बताऊँ तो शायद चीन की Communist Party का Polit Bureau जिसमें कि हमको लगता है कि Xi Jinping dictator है नहीं Xi Jinping एक broad consensus को reflect करते हैं उसको आगे लिके जाते हैं तो ऐसा हुआ है नवाज शरीफ ने 5 सिनाद देख्ष बनाए हैं पाकिस्तान के अंदर और कम से कम 2-3 ने उनको धोका दिया सरकार गिरवाई मुशर्फ ने तो उनको हटा ही दिया वो बहुत लिमिटेड है सेम जिया के साथ हुआ सेम हमने देखा कि जैसे जो करेंट बाजवा साहब है जब इनको बनाया गया सबसे नीचे के नमबर साथे नमबर या चटे नमबर पर थे पर इनको बनाया गया सोचा गया यह इतने prominent नहीं है पर देखिये किस तरह से नहोंने इमरान को बनवाया फिर इमरान को हटवाया किस तरह से नहोंने राजनीती में किया तो मुझे लगता है कि rather than focusing on individuals individuals को focus करने की बजाए अगर हम इसको इस तरह से समझें कि यह एक institutional view है और एक institutional का belief है कि हम ना कि सिर्फ physical frontiers of Pakistan को defend कर रहे हैं बलकि पाकिस्तान के ideological frontiers को defend कर रहे हैं तो समझने वाली बात है कि 1960 के दश्रक में आयूग के जाने के बाद जब याया रूल करते हैं तो शायद आपको पता होगा कि एक Major General शेर अली खान पतादी थे जो कि उनके Information and Broadcasting Minister बनते हैं और मैं शेर अली खान पतादी का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि वो जो पतादी सीनियर मतलब मनसूर अली खान पतादी के पिता उनके छोटे भाई थे वो पाकिस्तान जाते हैं और वो as Information and Broadcasting Minister एक नोट बनाते हैं याहा के लिए कि फौज को किस तरह से सोचना चाहिए और वो नोट साफ तोर पर कहता है कि हमको directly involved नहीं होना चाहिए हमारी बहुत standing है हमारी एक बहुत image है हमको standing को use करना चाहिए पर हमको कंट्रोल करना चाहिए पॉलिटिक्स को तो जो अब हो रहा है पिछले दो तीन चीफ के अंडर से चाहे वो बाजवा साहब हों चाहे वो राहिल शरीफ हों या चाहे वो से पहले कयानी हों वो यह है कि वह पावर को पूरी तरह से खुद कंट्रोल नहीं करते हैं पर इंस्टिशनल पूरी तरह से मैनिपुलेट करता है एक तरह से कट पुतलियों की तरह चैस के गेम की तरह खेल के उन चीज़ों को चलाता है रिमोट कंट्रोल जिसके हाथ में वह ज्यादा पार सर आपने एक बहुत अच्छे से कॉन्टेक्स दि करती है कि देश के लिए जो बहतर है वो उसी का करना ठीक रहेगा अगर वो चीज़ें करें तो बहतर होगा लेकिन हम यह चाहते हैं कि इस कारण के से इतर जो जो इंट्रेंश्मेंट है पाकिस्तानी सेना का वहां की एकॉनमी में वहां की समाज में उस पर भी हम जाए हम कि फाउंडेशन हैं जिसमें होते हैं और वह सीमेंट से लेके गैस से लेके हाउसिंग प्रोजेक्स वहां बना रहे हैं और काफी ज्यादा एफेक्ट करते हैं वहां की एकनॉमिकों भी और पॉलिटी को भी तो इस फिनॉमेन के बारे में आप थोड़ा सा बताईए हमारे तो जैसा कि आपने कहा बहुत सारे मुलकों के अंदर फॉज होती है पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहां पर फॉज के पास एक मुल्क है तो पाकिस्तान पर यह जब पहले जर्मन की जर्मन आमी के लिए का जाता था अरली 20th century में जिए अर्ली कंट्री आप अर्मन आमी अजर क फाखी फांडेशन है, आर्मी वेलफेर ट्रस्ट है, पाकिस्तानी एयर फोर्ष का शाहीन फंडेशन है पाकिस्तान नेवी का बहरिया फांडेशन है, उसके लाबा डिफेन्स हाऊसिंग अशोश thrown头 के से लेवा वर्गोगों आइजेशन है अगर आपको जानके हरानी होगी कि फौज वहाँ पर मैरेज हाउस तक चलाती है जो कि लोगों को देती है DHA सस्ते में अच्छी जगा पर जमीन लेकर लाहोर में, कराची में, इसलामवाद में, रावल पिंडी में मुल्तान में, बड़े बड़े शहरों में वहाँ पर लेकर गॉल्फ कोर्स बनाता है और सस्ते में फौजीयों को देता है जो कि उसको बेच कर और ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं DHA के जो हाउसिंग सोसाइटीज हैं वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर, सबसे ज़्याची सोसाइटीज है और इस वज़ा से पाकिस्तान की जो एकॉनमी है वो पूरी तरह से अनबैलेंस्ट है जब अफगानिस्तान में अमरीका की फौज, नाटो की फौसल लट रही थी तो जो कॉन्ट्रेक्ट था वहाँ से समुद्र के दौरा जो समान आता था उसको ले जाने का अफगानिस्तान तक वो पूरा कॉन्ट्रेक्ट नाशनल लॉजिस्टिक सेल के पास था नाशनल लॉजिस्टिक सेल कहने को तो रोड्स और ट्रांस्पोर्ट बिनिस्टरी के अंदर है पर वो एक्च्छल पूरा तरह से फौज के पास है वो फॉज उन ट्रक्स को चला रही है, फॉज यून ट्रक्स से ले रही है, तो जो पैसा अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की वज़ा से अमरीका आर्मी एक तो कुछ ग्रांट दे रही थी, उसके लावा जो प्रॉफिट भी हो रहा था, वो भी फॉज के पास जा रहा था, तो इसकी वज़े से ये भी हुआ है कि पाकिस्तानी फौज का जो बजट है वो रियली कितना है और वो कितना पैसा कमा रहे है और कितना फाइदा हो रहा है ये पता करना बहुत ज़ादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इस तरह के चीजों का डिटेल पता करना बहुत ही कटिन दूसरी बात यह इसकी वज़ा से ट्रेड पॉलिसी जो है पाकिस्तान की वह फेरली नहीं बन पाती है क्योंकि उसमें इंस्टिटूशन का इंट्रेस्ट चलाता है लोग उस तरह से चीजों को चलाते हैं तूसरी तीसरी बात यह है कि पाकिस्तानी सुसाइटी के अंदर यह तो ौज का इतना ज्यादा इमज बिलडिंग हुआ है इतना उसको उपर चढ़ा गया है और तो इसको देखा गया है कि पाकिस्तानी फौज को कोई क्रिटीस करना नहीं चाहता पाकिस्तानी मीडिया भी इनसे डरता है और पाकिस्तानी मीडिया को वो पूरी तरह से कंट्रोल करते हैं कि क्या ख़बर चपेगी, क्या नहीं चपेगी मैं आपको एक एक्जामपल बताता हूँ, 2017 में मैं पाकिस्तान में एक साउथ एशिया मीडिया इवेंट के लिए वहाँ पर गया था और मैं बैठा हुआ था अपनी बात करने के बाद और मैं पीछे आके बैठा हुआ था मेरे सामने एक ISPR के, जो कि उनका मीडिया विंग है उसके एक मेजर या लिफ्रेंट करनल बैठे हुए था, मुझे रैंक याद नहीं है इस वक्त, और वो उस दिन की बात है, जिस दिन की अमरीकन अमबैसडर इसलामपास से उड़ने वाले थे और उनको उड़ने नहीं दिया जा रहा था, मेरे सामने वो कॉल कर रहे थे, मैं टोटल कंट्रोल है, टोटल इस तरह का है, जो आपने भी रिसेंटली भी देखा, जिस तरह से एर वाई न्यूस को बंद किया, या एर वाई न्यूस के पत्रकार को, पत्रकार के खिलाफ जिस तरह ही कारवाई हो रही है, वो सारा दर्शाता है कि वो पूरी तरह से समाज को समाज को कंट्रोल कर रहा है, economy को कंट्रोल कर रहा है, मीडिया को कंट्रोल कर रहा है और दूसरे जो भी institutions है, अभी थोड़ा judiciary जरूर इस बात पर बोल रही है, पर otherwise बाकी सारे institutions उनके खिलाफ नहीं खड़े हो पार हैं और इस वज़े से वो society, वो economy वो country, उनका जो system है वो बहुत distort हो गया है, बहुत विक्रत हो गया है एक चीज़ since आप लगातार फालो कर रहे होते हैं इन सारे चीज़ों को, इस चीज़ को काफी लिखा गया है और काफी discuss किया गया है कि पाकिस्तान के जो पिछले प्राइम नेस्टर थे इमरान खान उनकी रुखसक्ती एक bloodless कू थी और उसके पीछे सेना थी अब ये एक theory के रूप में प्रचारित है आप कितना मानते हैं जी बिल्कुल ये सच है कि इमरान खान को हटाने के लिए सेना इसको इस तरह समझना चाहिए कि सेना इमरान खान को लाने के लिए बिल्कुल इमरान के पीछे थी जिस तरह नवाज शरीफ को और PMLN को target किया गया जिस तरह से election campaign run किये गए जिस तरह से 2018 के चुनावकी में बात कर रहा हूँ जिस तरह से उनके जब इमरान की सेना को लगा कि यह बहुत ज़ादा बड़े होते जा रहे हैं और हमको अपना हाथ पीछे कीछना चाहिए तो इमरान को जो लाने के लिए जो हाथ था पीछे वो हाथ हटा लिया गया तो यह नहीं है कि उन्होंने इमरान को हटाने के लिए हाथ से खींच के हटाया पर जैसे ही फौज का हाथ पीछे से हटा और मीडिया को जिडिशरी को बाकी राजनेताओं को लगा कि अब फौज का हाथ इनके पीछे नहीं है वैसे ही इमरान की सरकार का पतन शुरू हो गया पर उसके बाद हम इमरान ने जिस तरह का कैमपेंड किया है और इमरान जिस तरह से पबलिक सपोर्ट गैदर कर रहे है उससे पाकिस्तानी सेना थोड़ी हिली तो है मुझे बलके लोगों ने बताया कि पाकिस्तानी सेना के जूनियर अफसर और उनके परवारों में इमरान के लिए बहुत ज़्यादा हमदर्दी है तो कुछ अफसरों की पेंशन, रिटायर अफसरों की पेंशन पाकिस्तानी फॉज ने रोक दी थी क्योंकि वो इमरान के सपोर्ट में बियान दे रहे थे ऐसे 26 फैमिलीज यूएस में जो पाकिस्तानी बेस्ट हैं उन्होंने यूएस डॉलर्स में पैसे बेज़े हैं कि उन लोगों को पेंशन नहीं मिल रही है तो उन लोगों को अब हम पेंशन देगे इसी तरह लोगोंने मुझे बताया कि जो पाकिस्तानी आफसरों हैं उनके रिष्टेदार वगेरा उनको कॉल करके बोल रहे हैं कि आपका और्गनाइजशन किस तरह की हरकतें कर रहा है तो इस वज़ा से बहुत ज़्यादा दवाव आया है पाकिस्तानी फॉज के उपर हाथ अठाने जब उन्होंने हाथ हटाया है इम्रान के पीछे से और जैस सार आप बार-बार जो शुरू से लेकर अभी तक आप बात करें उसमें आप कह रहा है कि ये एक व्यक्ति से ज़्यादा एक संस्था के नियंतरन की बात है पूरव देश में सेना का नियंतरन पूर मुल्पर लेकिन फिर भी उस उस संस्था का रूपक हमारे लिए तो जनर बाजवा बने हुए हैं वो तो उन्होंने out of his own will कह दिया है कि अब मैं continue नहीं करना चारा इसलिए रुखसती हो रही है इन से पहले जो थे जनल ग्राहिल शरीफ उनके बारे में था कि कि यह बहुत ही जमीनी तोर पर जोड़े हुए इनके कई फेमस किस्से हैं एक फेमस किस्सा है कि जब नए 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 आर्मी चीफ बने और एक डिनर नाइट के लिया है जो के बड़ी फॉर्मल टाइप मीटिंग होती है और थोड़ी दिर बाद उतार के अपने सारे फॉर्मल जो कपड़े पे पे थे उतार दिया और नॉमल बिल्कुल बात चीट करने लगे बिल्कुल बैटने लगे पर इससे पहले मैं इन बात कहना चाहूंगा कि पाकिस्तान में अगर पिछले कुछ आर्मी चीफिजिन की हम बात कर रहे हैं 10-15 साल के अंदर पोस्ट मुशर्रफ असेंशली अगर आप देखें किसी का बहुत ज्यादा इंफ्लूइंस रहा है तो वो जनरल कयानी का रहा है अगर आप किसी भी पाकिस्तानी अफसर से बात करेंगे किसी भी पाकिस्तानी ऑफिशल से तो वो सब बोलेंगे कि जनरल कयानी ने पूरी तरह से पाकिस्तानी आमी को रियोरेंट किया मुशर्रफ के बाद और उसको एक तरह से चाहे वो कोल्ड सार्ट के खिलाब भारत से डील करने की सिचुशन हो चाहे वो ट्रेनिंग की हो चाहे वो जो वहाँ पर रीजनल इंब अध्यक्ष रहे हैं तो उनकी अंडर में दो या तीन चीज़ें हुई हैं बड़ी चीज़ें जो ही हैं एक तो यह है कि उन्होंने अफगानिस्तान से अमरीकी फॉज हटी है नेटो फोर्से हटी है और तालिबान की वापसी हुई है जो कि पाकिस्तानी फॉज बहुत सालो से चाहती रही है पर उसी दोरान भारत ने 2019 में बाला कोट पर एर स्ट्राइक की और उसके बाद लगा के टेंशन बढ़ जाएंगे पर वो टेंशन एक तरह से रिजॉल्व हो गए 2021 में इसी तरह से लाइन अफ कंट्रोल पे सीज फायर दुबारा रिंस्टेट हो गया तो बाजवा साब एक तरह से तो जनल बाजवा साब भारत के लिए फ्रेंडली रहे हैं भारत के साथ उनका उन्होंने कई अप्रोच की हैं भारत की तरफ बात करने की और बैक चैनल की जर्रिट्ट को ब्रीव किया और कहा कि हम जीओ पॉलिटिक्स की जगह जिओ एकनामिक्स करना चाहते हैं और हम जीयोकनोमिक का सेंटर बनना चाहते हैं पर ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी हुआ है और अब तो फिर से सौध के अंदर मिलिटेंसी बढ़ रही है टेरो पर सबसे बड़ी बात जो मैं बोलूँगा कि उन्होंने एक तरह से आर्मी का रोल पॉलिटिक्स के अंदर जिस तरह से उन्होंने इमरान, नवाज, शेहबाज और मीडिया के उपर कंट्रोल में बहुत जादा डीपली एंट्रेंच कर दिया है जो कि किसी भी प्रोफेशनल आर्मी के लिए एक अच्छी चीज नहीं है और खास्तों पर जैसे ज़से पाकिस्तान की एकॉनमी और कमजोर होती जाएगी पाकिस्तानी आर्मी के लिए समस्या और ज्यादा बढ़ती जाएगी जो आर्टिकोलेट की है पाकिस्तान ने उसमें आप गर बाजवा ने उसको कोई इंटेलेक्श्य इन्पुट दिया है जनल्बाजवा को कभी बिए इंटेलेक्श्य जनल के तोर पर नहीं दिखा गया है एक बड़ी थिर्य पिछले कुछ सालों से पाकिस्तान में चल रही है कि हम geopolitics की वज़ा से मारे गए हैं क्योंकि हम central of geopolitics थे अगर हम center of geopolitics बन जाये जिसरे कि हम central Asia, Iran, China, India सबको connect कर दें, सारे बड़े-बड़े markets को तो हम बहुत अच्छा कर पाएंगे सब लोग उसी थियोरी की बात करते हैं और जनल बाजवा ने भी उसी थियोरी पर काम करने की कोशिश की है पर पाकिस्तान का जिस तरह का behavior है जिस तरह की insecurities है जिस तरह के identity issues है और जिस तरह से उनके फौज का सोचने का तरीचा है उसकी वज़े से कोई बहुत बड़ा बदला इस चीज में नहीं आ पाया है अगर मैं एक बात और कहूं कि जब कोई भी पाकिस्तानी आमी चीफ extension लेता है चाहे वो जिया हो चाहे वो मुशर्फ हो चाहे वो कयानी हो चाहे वो बाजवा हो जब तक कि वो दूसरा tenure आता है तो समझने वाली बात है कि पहले tenure में जो कोर कम बात के हैं तीन चार भी नहीं बलके दस कोर्स बात के लोग होंगे वो इतने जूनियर होंगे जिया के वक्त में तो यह हुआ कि जो लोग जिया के कैड़ेट थे वो कोर कमांडर बन गए तेरह साल के अंदर उन विक्तियों की हिम्मत नहीं है कि वो सची सला दे सकें सही बा बहुत ज्यादा जूनियर लोग तक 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 फॉद में आ चुके होते हैं एक चीज़ सिंस हम पाकिसान में अपॉइंट्मेंट और सिलेक्शन की बात कर रहे हैं भारत में बड़ा सिंपल तरीका है सेना भवन से एक फाइल जाती है मोडी मोडी से वो फाइल जाती है कैबिन के पास और फिर कब्नेट विचार करता है जन्रली इंडिया में यह होता है सब से सीणियर मोस्त आफिसर होता है सविस्टिस में वही प्रमोट होकर के चीफ अफ आमी नेविया एफोर्स में स्टाफ बनता है पाकिस्तान में प्रोसेस कुछ-कुछ इस तरह का है सर लेकिन उसमें बहुत सारे अपवाद आपको मिलते हैं एक जो जनरल हमको अपनी रिसर्च टीम ने दिया है कि चार पाच लेटरेंट जनरल्स के नाम आपको होता नहीं है आपने पाकिस्तान में जाकर भी स्टोरीज की हैं आपके एक्सपिरिंस में यह चीज कैसे प्लै आउट होती है एक्चुली पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर पूरी तरह से डिसाइड करते हैं कि अगला अर्मी चीफ कौन होगा और यह जैसा कि आपने खुद हैं क्योंकि वह बहुत ही इंप्रेशिव मैं एक सि का्स्ट कम्यूटी से आते हैं आरेयन कम्यूंटी से जिनका पंजाबी राजपूर से दाइब रेच वार उनको लगता है बहुत ही आपसीः पर संथे जिया उल्हक तो उनको लगा कि यह तो कुछ नहीं कर पाएंगे है वो सातवे नमबर पे थे पर उनको बनाया और उन्होंने तीन साल के अंदर ही चार साल के अंदर ही भुट्टो को लटका दिया फांसी पर तो वो पाकिस्तान के अंदर हमेशा इस तरह से हुआ है कि प्राइम मिनिस्टर डिसाइड करते हैं पर प्राइम मिनिस्टर जो decision जिस लिन्मत्रा से सोच के लेते हैं वह नहीं होता है यह आपकी बात सही है किफाइल आती है पाकिस्तान में família के पास पहते हैं और उद dûुमर्मली बात करते हैं और बोलते हैं कि मजे लगता है कि यह सही melon है या या यह सही में आ गया है कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि हम X को बनाएंगे कि Y को बनाएंगे कि Z को बनाएंगे उसलिए अब जैसा कि इस बार भी लग रहा है जो खबरें आ रही है पाकिस्तानी मीडिया में डॉन वगरा में कि शहबाद सरीफ शायद जो उनको लगेगा कि सबसे सिंपिल और फर्स्ट विदाउट एनी प्रॉलम है उसको शायद वो शायद बना देंगे और जो आर्मी का प्राइशनल विव होगा जो उनको आउटगोइंग चीफ बना बताएंगे उसी तरह से उसको बनाएंगे रादा देंगे कि मैं इसको बना दूँ इसकी कास्ट यह है और यह इसका है तो यह स्थरह का शायद अब फैसला नहीं होगा वहाँ पर क्या ऐसा नहीं हो रहा है कि इस तरह की चीज़े सुनने को मुझे थी कि इस तरह इमरान खान ने हाथ जलाए है जी अच्क्यू से डील करते हुए अब यह चीज़ पूरी तरह दे दे गई है प्राइमनेसर शरीफ को उनकी पार्टी भी बहुत जादा इसमें पढ़ना नहीं चाहती है कि यह अगर इस उस तरफ जिस भी करबाट यह ओन बैट जाए इसका बुरा नतीज़ा हमें न भुगतना पड़े तो क्या वो अकेले बढ़ गए है इस डिसीजिजन मेकिंग प्रासेस ने या फिरूं के कुछ वेल बिश्चर सबी भी है शाबाज शरीफ पीपी ने जो उनकी अलाइंस पा वाली बात यह है कि शहबाज शरीफ का कवी भी पाकिस्तानी आर्मी से खराब रिश्चा नहीं रहा है जो कि नवाज कर रहा है नवाज शरीफ का हमेशा मानना रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी ने उनको मिस्ट्रीट किया है उनको ठीक से ट्रीट नहीं किया है तो शहबाज मुझे जो आप जिसा कह रहा हैं, बिल्कुल क्लियर है कि वो एक शायद उनको individually और अपने जो close advisors हैं, उनके साथ decision लेना पड़ेगा, पर वो बिल्कुल safe decision होगा और वो इस तरह का decision नहीं होगा, जिसे कोई भी feathers ruffle हो, कोई भावना या आहत हो, वो मतलब जो होगा वो communicate हुआ, पहली चीज हम यह जाना चाहते हैं, और दूसरा पाकिस्तान की फॉज के बारे में यह भी कहा जाता है, कि पाकिस्तान की नहीं पंजाब की फॉज है, और थोड़ा बहुत NWFP, तो क्या उस context का कोई मतलब है, जिस तरह के संबंद शरीफ जूनियर के हैं सेना के और PMLN, essentially पंजाब की पार्टी है, नवाज की समस्याएं मुशरफ के पहले से शुरू होती हैं, और वो continue करती हैं, पर शाबाज ने हमेशा, अगर आप उनके पुराने statement भी देखें, और जब उनको सरकार को अटा के इमरान की पार्टी को बना दिया गया, चीफ मिनिस्टर पंजाब के अंदर, तब भी उन्होंने कभी पाकिस्तानी सेना की बुराई नहीं की और वो हमेशा से पाकिस्तानी सेना के साथ चलने की उनकी कोशिश रही है, यह बात सही है जो आपने कहा कि जब नवाज शरीफ अरेस्ट होते हैं मुशरफ के दोरा तो शाबाज शरीफ पर उनके संबंद नवाज शरीफ को मकाबले बहतर रहे हैं और उसमें पंजाब का एक बहुत बड़ा रूल है यह बात सही है कि पाकिस्तानी फौज पंजाब डॉमिनेटेड आमी है पंजाब वहां का सबसे बड़ा प्रॉविंस है और पंजाब से सबसे ज़्यादा आफ पी से आते हैं और इस पारे में बहुत कॉंट्रवर्सी भी रही है पर 1971 से पहले ऐसा मस्या बहुत बड़ी थी अगर आप समझे करीवन 55-56 फीजदी आपकी जो पॉपुलेशन है वो इस पाकिस्तान से आ रही है और आपकी सारी जो फौज है वो वेस्ट पाकिस्तान से आ रही है और वो भी वेस्ट पाकिस्तान में पंजाब और NWP से आ रही है तो उसकी वज़ा से इंबैलेंस बहुत जादा था अब वो इंबैलेंस थोड़ा कम लगता है क्योंकि पंजाब बाकी चीज़ों में भी डामिनेट करता है I think almost 60% सीटें पार्लामेंट के अंदर भी एकॉनिमी भी है तो इस तरह से अभी भी वो थोड़ा बैलेंस कर पा रहे हैं जो कि 1970 से पहले बिल्कुल भी बैलेंस नहीं हो पा रहा था क्योंकि बंगॉल के पास इस पाकिस्तान के पास बिल्कुल भी तागत नहीं थी उस मुल्क में ठीक बात है हम कुछ प्राबेबल्स के ओपर भी बात करना चाहते हैं जितनी बात यहां तक हुई है उसमें हमें दो बाते समझ में आ गई हैं कि एक चीज तो यह होगा कि जो इस्टैबलिश्टमेंट का व्यू होगा आमी इस्टैबलिश्मेंट का उस हिसाप से काम होने व अरबास हैं शमशाद मिर्जा हैं फैस हमीद हैं नौमान महमूद हैं और महमद आमिर भी हैं इन नामों की चर्चा चल रही है इन में से कोई भी एक ऐसा ऑफिसर है जिसके चांसे ज्यादा हूँ या फिर एक दम वो देखिए सब लोग प्रोफेशनली जो लोग बात कर रह हैं वह कह रहे हैं कि लेफ्टन जनल साहिर शमशाद मिर्जा उनका ट्रैक रकॉर्ड बहुत अच्छा है और वो एक तरह से बहुत ही ब्रिलिंट आफसर माने जाते हैं तो या तो वह आर्मी चीफ बनेंगी और आर्मी चीफ के साथ साथ ही एक और फोर स्टार पोस्ट है व प्रबल दावेदार हैं क्योंकि वह सीनियोरिटी में भी नंबर दो पर हैं और अपने कोर्स में भी वह एक टॉपर टाइप थे और उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है उन्होंने जनल बाजवा के साथ भी काम किया है और उन्होंने अच्छी जगा पर पोस्टिं से आप डील करते हैं और उन्होंने भी जी एच्क्यू के अंदर आर्मी चीफ के साथ काम किया है तो मेरी बैट तो साहिर शम्षाद मिरजा और अजहर अबास पर ही है पर देखने बाली बात है कि शाहबार शरीफ क्या डिसाइड करते हैं एक चीज़ यह बताईए सर कि सिं का वहां पर एक अंट्रेंश्मेंट है उसके पूरे सोसाइट है उसके पॉलिटी एकॉनमी में भारत को लेकर के चीज़ें कितनी बन या बिगड़ सकती है क्या परस्नालिटी का फरक पड़ता है जब मुशरफ होते थे तब खूब डिसक्स वह करता था कि मुशरफ ऐसा सो होती है बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान से हिंदुस्तान आते आते डिस्टॉर्ट हो जाती है इसलिए हम चाहते हैं कि सेम माइंड के साथ हम यह समझें कि पाकिस्तान का अगला आमीचीफ जो भी विक्ति बनेगा उससे हमारे हित कितने प्रभावित होंगे परस्नालिट चीफ जाकर आप प्रपोजल लेके जा सकते हैं पर लोग उसको पूरी तरह से रोकने की चमता रखते हैं उसको काटने की चमता रखते हैं उसको बोलने की चमता रखते हैं जैसा कि इस बार भी हुआ है बाजवा साथ के साथ भी जब बैक चैनल टॉक्स चल रही थी और तरह की प्रामिस कर रहे हैं यह ठीक नहीं है यह जिस तरह से इमरान के साथ या इसाई चीफ के साथ जब हुआ उसमें भी इस तरह की बाते आनी शुरू हो गई और आपको पता होगा तो उसके बाद भी आर्मी चीफ गए थे और इस तरह के सवाल पूचे गए थे तरह तरह के जब उस रिटायर्ड आफसर ने वो ट्वीट किया एक दू दिन बाद उसको उठा लिया गया और उसको और उसका अता पता तक नहीं है कि वो कहां पर है तो इस तरह की चीजें पाकिस्तान के अंदर हमेशा होती है पर यह बात है कि पाकिस्तान के अंदर आर्मी चीफ की परसनालिटी का असर भारत की ओपर जरूर पड़ेगा पर इंस्ट्टूशन जो बडी फिंकिंग है और जो वीटो पावर है इंस्टूशन के पास वो बिलकुल असर दिखाएगी, मतलब मैं यह नहीं कहना चाहता कि आमीचीफ की कोई वैल्यू नहीं है, आमीचीफ की वैल्यू है, पर इंस्टूशन के पास एक तरह की वीटो पाकिस्तान में आपके अनुबहों पे जाएंगे डिली में रहे करके इस चीज़ को डिस्कस करने में एक नुकसान ही हो जाता है कि हमारा ध्यान रहता है पाकिस्तान के इस्ट में जहां पे हम हैं फिर दूसरा ध्याना में जाता है पाकिस्तान के वेस्ट में जहां पे अफग हैं जिनको मूव किया जाता है नहीं पाकिस्तान आर्मी चीफ के सेलेक्शन में तो कोई इस तरह का रोल प्ले नहीं करता है कि चाइना पाकिस्तान के आर्मी चीफ के सेलेक्शन में इस तरह का कोई रोल नहीं प्ले करता है कि वो कहे कि फलाँ को बनाईए ये फलाँ को फलाँ पंडू भी आया है जो उनका में बैटल टैंक है वो सब चीन से आ रहे हैं और चीन के साथ उनके संबंद बहुत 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 जादा बढ़ रहे हैं यह देखी समझने वाली बात ही है कि पाकिस्तान जब 1947 में आजाद होता है तो पाकिस्तानी फॉज बिटिन फॉज की तरह है भारतीय फॉज की तरह थी 1954 में वो सीटो सेंटों का हिस्सा बनते हैं और अमरीकन अलाइंस के अंदर आते हैं उसके बाद जो पाकिस्तानी फॉज डेवलप होती है वो अमरीकी पैटर्न पर डेवलप होती है तो जो आप पाकिस्तान में इनिशेटिव देखते हैं कि जो बहुत ज्याधा इनिशेटिव है पाकिस्तान में इनिशव लेने के आयात है तो वह अम sı्चेन के प्रभाव धोल्प बहुत ज्यादा बोल्यब लोग training के लिए जा रहा है, equipment आ रहा है, regular meetings हो रही है, उसका पाकिस्तानी आर्मी पे क्या असर पड़ेगा और पाकिस्तानी आर्मी उस पर किस तरह से develop करेगी, इसका अभी अंदाजा लगाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो visible नहीं है, जब आप पाकिस्तानी आर्मी आफ मातिस्तान पियोगे के होते होते वो तूब, बलच्छ यूवतान इचे जा रहा है, और चीन चाहता है, कि पाकिस्तानी मिलिटरी उसको support करे, और उस तरह से काम करे, चीन का दूजा है, जो भी पाकिस्तान से कहे भारत के खिलाफ धवाब डाहनने के लिए, तो वो भारत के खिलाफ उस वक्त दवाब डाले जब चीन भारत पे दवाब डालना चाहता हो जो कि पाकिस्तान ने कई पिछले सालों से किया भी है और शायद करेगा भी समझने वाली बात यह है कि अब पाकिस्तान और चीन क्या दो फरंट है या पाकिस्तान चीन का एक सबसेट है भारत के को किस तरह से देखे भारत पाकिस्तान को एक individual state की तरह देखे एक individual threat की तरह देखे या भारत पाकिस्तान को चीन के की तरह देखे कहें चीन समस्या है तैसका एक सबसेट यह भी है, जैसे एक सबसेट हमारे लिए लगदाक है एक सबसेट अऔर उना चल ले एक सबसेट पाकिस्तान भी है उए खली है जारिऊट नेपाल भी शुलिंग भारारा बड़ा वेपिन्स की तरफ और जाने लगेगी और जैसा कि एशली टैलिस के लिटेस जो बड़ा पेपर आया है उनका उसमें उन्होंने बताया है कि चीन न्यूक्लियर वेपिन्स में भी अमरीका से अब कंपीट कर रहा है न्यूक्लियर वेपिन्स को बढ़ा रहा है बारत अगर ची में आने वाले वक्त में प्ले आउट करेगा इसमें एक चीज मुझे बड़ी दिल्चस्प लगी जो हमारे लिए मतलब काफी नहीं थी कि फिलसोफिकल चेंज आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान आमी के सोचने के तरीके में बदलावा रहा है वो जिस तरह से खुद को कैरी करते ह चीजें बनाते बिगाड़ते हैं आपका पाकिस्तान आना जाना हुता रहा है इससे पहले रिपोर्टिंग के सिलसले में हम जाना चाहते हैं कि आपका कोई आपका अनुमा वहां पे कैसा रहा फौजियों से मिलने का मेरा पाकिस्तान के अंदर बहुत अच्छा रहा एक सतह ही तो मैंने इसके लहावा यून में नोक्री की जहां पर पाकिस्टानी सेने का हमारे साथ थे मैं मेरीटरिय ऑफर था आईवरी edg heldside बहुत दॉद उख तो पाकिस्तान को पहले भी पाकिस्तानी लोगों से मिल चुका हूं और जब मैं नॉर्थ वजीर स्ठान जब हमको लेके गए साओ इस्टाइशा की हम कई सारे जैनलिस ते और जब नेपाल से बूटान से बाज जगा से बंगलादेश हर जगा से हमको वह लेकर नॉर्थ मिरान शामेह जहां पर उन्हें टीटी पीपी को हराया था। तो मुझे यह देख कर यह होई कि इनकी जो जिस तरह से उन्होंने mil bachelor gefाईटर जैसे ले कर पूरे गाहों को उड़ा दिया तो मुझे विएतनार वार की एक American saying है कि we are to destroy the village to save it तो मुझे वो देखके बिल्कुल मुझे पहला थौट मुझे यही आया है हलिकॉप्टर सुतरने के बाद कि यह तो साब इन्हों ने सब धुस्त कर दिया सब तोड़ दिया कहने के लिए कि हम इसको बचा रहा है हैं बचाई क्या है जब आपने सब कुछ यहां पर यहां पर उड़ा दिया दूसरी चीज़ जो मुझे बड़ी तरो पर स्ट्राइक की कि पाकिस्तान में आर्मी का आर्मी की स्टैंडिंग वीजा वी इंडिया मतलब भारत के से या सिविलियन ओफिशिल से बात करते हैं ट्रीट करते हैं सीनिर evolts पे वो क्लियरली दिखहता है की ओ उनको पता है के पावर सेंटर कहां पर है और पावर किसके पास है ये these दो तीन दो तीन चीजे मुझे लगता है कि पाकिस्तान में जाने के बाद दिखी पर पर तीसरी चीज़ जो मैंने जब UN में भी नौकरी की या बाकी जगह भी जब पाकिस्तानी सैन्य अफसरों से बात की है तो ये बास सच है कि वो एक professional force है भले ही वो एक weak economy, divided society, you know, very fragile polity में operate करते हैं पर उनके professionalism को कम आखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारी समस्याएं वहा पर की है और इतने फॉर्मल और इतने जल्वे वाले setup में फोन बज़िया था एक बार आपका हाँ मेरान शाह में हम डिवेड कोर्टर के अंदर थे और वहां ब्रीफिंग होने वाली थी क्योंकि एक छोटा सा इंट्रप्च बहुत सारे वियोर्स हमारे समझते नहीं कि लेके गए थे साउथ इसिया के जनलिस्स को और जब हम विजिट कर रहे थे तो ब्रीफिंग के लिए लेके गए और में में था मेरा मुबाइल फोन जो कि हिंदुस्तान के एक सर्वेस प्रोवाइडर का नंबर था और पाकिस्तान में भारती फोन नहीं चलते हैं नहीं लग गया फोन मेरा तो मुझे तब रिलाइज हुआ क्योंकि यह अफगानिस्तान बॉर्डर से सिर्फ 13-15 किलोमेटर दूर है अफगानिस्तान के अंदर जो नेटवर्क है वो एयर टेल नेटवर्क को के साथ उसका सिंक है उस टाइम पर अफगानिस्तान में तालिबान नह पार्दी सेना में तो किसी भी आप्स रूम में फोन वगयरा लाओड नहीं है किसी को भी ले जाना फोन ले जाना अलाओड नहीं होता है कूंकि इस तरह का वो इलाका होता है आप बटालिन एचक्व में भी जाएंगे तो वहां बिल्कुल ऐसा बोल्ट्स और अंडरलाइन क्या कोई ऐसी चीजें हैं जो हम मिस आउट कर गए और दर्शकों को उन्हें भी समझना चाहिए उनके बारे में भी जानना चाहिए कुछ आप आड करना चाहते हैं अपनी और से देखिए नहीं आपने जादतर मुद्दों को अच्छी तरह से कवर कर लिया और जो हम पॉइंट बताना चाहते थे कि क्या इंस्टिटूशनल मेकानिसम है और किस तरह से वहां की पॉलिटी ऑपरेट कर रही है वो सारे मुद्दे शायद मुझे लगता है कि ठीक तरह से सब्सक्राइब करना चाहिए सर आखरी जो सेग्मेंट होता है हमारा मास्ट क्लास में वह रेकमेंडेशन का होता है जो हमारे दर्शक इंट्रस्ट लेते हैं पाकिस्तान फॉज में और जिस तरह पाकिस्तान की फॉज उस पूरे देश को प्रभावित करती है अगर इस शुजा नवास के भाई आसिफ शुजा नवास में रहते हैं अमरीकन पाकिस्तानी हैштी जैनलिस आधिकर यह उनकी बहुत फेमसathon पाकिस्ता वो सबसे authoritative किताब है पाकिस्तानी आर्मी को समझने के लिए करीब 600 पन्ने की बहुत मोटी किताब है दूसरी किताब मैं recommend कर सकता हूँ Stephen Cohen की किताब है पाकिस्तान आमी के उपर जो कि 1970 के दर्शक में आई थी और Ziya ने उसको ban कर दिया था पाकिस्तान के अंदर पर Ziya ने सब लोगों को बोला कि आप इस किताब को पढ़िया यह बहुत अच्छी किताब है और बहुत सही तरीके से समझती है पर वो क्योंकि पुरानी किताब है और Stephen Cohen की update हो चुकी है तो पर वो किताब भी एक तरह से समझने के लिए बहुत अच्छी किताब है तीसरी किताब जो कि मैंने शुरुआत में का Stephen Wilkinson की किताब है Army and Nation जो कि यह बताती है कि पाकिस्तान ने क्यों अलग रास्ता लिया और भारत ने क्यों अलग रास्ता लिया और किस तरह से civil military relations हुए यह तीन किताबें मैं इस वक्त सोच सकता हूँ कि रिक्मंट की जा सकती है फिल्मों के बारे में मैं सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तानी फोज के बारे में क्या फिल्में मैं बता सकता हूँ पर मुझे इस तरह की फिल्म का अभी इस वक्त कोई आइडिया नहीं किताबें लोग सर्च करेंगे और किताबें लोग सर्च करके पढ़ेंगे थोड़ा सा पढ़ना लिखना भी चाहिए सारी पढ़े अभी शेक कर लेगा तो यह लोग का पढ़ेंगे तो इसी के साथ हम लोग मास्टर क्लास का एपिसोड खत्म करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया सर आप हमारे स्टूडियो तक आए आपने इतने इतनी दिल्चस्प भी इस विशह में और इतने दिल्चस जवाब आप भी दे अपने अनुभव भी शेयर के पाकिस्तान के दोबारा जब हम इस विशह पर बात करेंगे हम आपसे बत लेने की कोशिश करेंगे बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे दर्श्रकों का भी जिन्हों ने मास्टर क्लास की इस किस्त को देखा और अगली किस्ते अगर आप देखना चाहते हैं तो बने रहें दिल अरंटों को साथ शुक्रिया आपका शुक्रिया सर आपका बहुत-बहुत शुक्रिया आपका मुझे पुलाने के लिए शोपर थैंक्यू सो मच